तो सवाल ये उड़ता है कि शाहिन बाग के प्रयोग के पीछे किसे फायदा हो रहा है जिस तरह से कॉंग्रेस और विपक्षी दलों के लोग सरकार के बार-बार समझाने और सफाई देने के बाद दी शाहिन बाग के प्रदर्शन कारियों का समर्थन कर रहे हैं उससे अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं कि इस पूरे प्रदर्शन के पीछे किस का हत है दिल्ली का चुनाव शाहिन बाग पर होने जा रहा है शाहीन बाग संयोग नहीं प्रयोग है दिल्ली के चिनाव में शाहीन बाग एक बड़ा चिनावी मुद्दा बन चुका है ऐसे ने जब प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी बीजेपी के लिए अपने चिनाव पुचार का श्री गणेश करने के लिए उत्रे तो उन्होंने शाहीन बाग के प्रधर्शन पर निशाना साथा दिल्ली के कड़कर डूमा में पीम मोदी ने सोंबार को रैली में कहा कि शाहीन बाग का आंदोलन एक खतरनाक राजनीती है जिलम पूर हो, जामिया हो, या फिर शाहीन बाग क्या ये प्रधर्शन सिर्फ एक संयोग है? जी नहीं, ये संयोग नहीं, ये एक प्रयोग है इसके पीछे राजनीती का एक ऐसाथ डिजाइन है, जो राश्ट के सोहार्द को खंडित करने के इराजे रखता है पियम मोदी ने कहा कि शाहीन बाग में सम्विधान और तिरंगे हाथ मिलेकर ज्यान बाटा जा रहा है पियम मोदी ने कहा कि किसी भी प्रधर्शन से दिल्ले की जनता को परिशानी नहीं होनी चाहिए इस बज़र से कितनी दिक्कत हो रही है दिल्ली से नोएड़ा आने वा जाने वाले लोगों को दिल्ली की जनता इसे देख भी रही है समझ भी रही है वो चूप है साइलेंट है और वोट बेंकी इस राजनीटी को देखकर दिल्ली का नागरी गुस्थे में भी है वहीं यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदितिनाथ ने जीन्यूस से एक्सक्लूजिव बातचीत में बिना लाग लपेट के कहा कि शाहिन बाग में बिरियानी खिलाने वालों से दिल्ली की जनता को सवाल पूछने का अधिकार है कि जिन लोगों ने जेन्यू में या जामिया मेलिया में भारत बिरोधी नारे लगाए हैं पुल्वामा के सहीतों का अपमान किया हो सर्चिकल स्ट्राइक के परमान मांगे हो साहिन बाग में जो लोग बिरियानी खिला रहे हो जनता को उनसे जवाब उसने का अधिकार नहीं होना चाहिए क्या अब आप दिल्ली में उसको कहोगे तू हिंदू मुसलमान होके लड़ ले उसके अंदर के सेंटिमेंट्स ठीक है वो हिंदू मैं भी हिंदू हूँ और I love, I am proud to be a हिंदू मैं भी पूजा पाठ करता हूँ, सब करता हूँ लेकिन आप मुझे कहोगे अपने बेटे की एजुकेशन छोड़ और हिंदू मुसलमान के लड़े जा मैं तो नहीं घड़ना वाला मैं भी हिंदू